हेलो गाइस नमस्कार। मैं हूँ आपकी अपनी शैल, मेरे चैनल Shail Ravi vlog पे आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज मैं वीडियो लेके आई हूँ कि आप लोगों को मैंने फ़र्स्ट पार्ट में बताया था 50 पॉइंट्स जो थे कि सी एच ओ में कौन कौन से इम्पोर्टेंट गोल्डन की पॉइंट है। तो उसी के बारे में मैं जो 50 बकाया थे वो मैं इस वीडियो में लेके आई हूँ, जिसमें छोटे छोटे से नेशनल प्रोग्राम कब मनाया जाता है, कब स्टार्ट होता है, तो वो सारा चीज मैं लेके आई हूँ। तो चलते हैं, हम ज्यादा बातें नहीं करते हैं पहले की तरीके अपने हैंडमेड नोटबुक की तरफ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड.
तो नेक्स्ट आपका पार्ट टू में फिफ्टी वन है। जननी सुरक्षा योजना 2005 में लागू हुआ था एंड बोरे कमेटी 1946 यानी कि 1946 में health survey and development committee के द्वारा ये तब पारित हुआ था। And Mudaliar committee 1962 health survey and planning committee के ज़रिए से ये उन्नीस सौ बासठ में मुदलियर कमेटी लागू हुई थी। करतार सिंह कमेटी 1974 यानी कि 1974 में मल्टीपर्पज वर्कर कमेटी के नाम से भी ये पारित हुई थी। एंड नेक्स्ट हुआ आपका W H O seventh April 1948 headquarter in Geneva. जो डब्ल्यू एच ओ है वो सात अप्रैल को 1948 में लागू हुआ था। इसका जो हेडक्वार्टर है तो वो है जिनेवा में। कहाँ पर है? जिनेवा में। तो डब्ल्यू एच का मतलब आप सभी लोग समझते होंगे कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन होता है। क्या होता है? World health organisation. And next आपका 56 नंबर है यूनिसेफ। 1946 में ये लागू हुआ था। इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। कहाँ पर है ये? न्यूयॉर्क में है। यूनिसेफ का फुल फॉर्म आप लोगों को पता होगा, United Nations Children's Fund committee, Children's Fund, United Nation Children's Fund. Next है आपका यूएनडीपी। यूएनडीपी 1966 हेडक्वार्टर इन न्यूयॉर्क। ये भी यूएनडीपी भी 1966 को लागू हुआ था। इसका हेडक्वार्टर भी न्यूयॉर्क में। यूएनडी का मतलब समझते हो, US agency, United Nation Development Programme. क्या है? United Nation Development Programme. And next आपका नंबर है 58 food and agriculture organisation 1945 headquarter Rome. यानी कि हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर है? रोम में है। और ये ऑर्गेनाइजेशन कब लागू हुआ था? 1945 में। International labour organisation 1919 headquarter in Geneva. ये भी हेडक्वार्टर इसका जिनेवा में है। किसका? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का। एंड USAD 1961 headquarter in Washington. इसका जो हेडक्वार्टर है, मेन ब्रांच कहाँ पर है इसकी? वाशिंगटन में। यूएसएडी का मतलब आप समझते होंगे US agency for international development, US agency for international development. And next number है 61 international red cross society 1990 headquarter in Geneva. इसका भी जो red international red cross society है 1919 में पारित हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिनेवा में। नेक्स्ट नंबर है आपका इंडियन रेड क्रॉस 1920, इसका 700 branches in India, work relief, work milk and medical supply, armed forms force and services, family planning, blood bank and first aid. यानी कि जो इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी थी वो कितने में हुआ? लग 1920 में पारित हुई थी, लेकिन इसकी 700 ब्रांचेज हैं जो काम कर रही हैं किसमें? मिल्क में और मेडिकल सप्लाई में और family planning, blood bank, first aid, इन सब में ये काम कर रहे हैं। नेक्स्ट नंबर है आपका 63 हिंद कुष्ठ निवारण संघ 1950 हेडक्वार्टर इन न्यू दिल्ली। जो हिंद कुष्ठ निवारण संघ का था वो 1950 को लागू हुआ था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। And tuberculosis association of India 1939, tuberculosis associated of India में कब आया था? 1939 को। एंड कस्तूरबा मेमोरियल फंड 1944 में आया था, Kasturba memorial. Family planning association of India 1949 headquarter Mumbai में। जो फैमिली प्लानिंग एसोसिएशन इंडिया में कब आया? 1949 को, और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। कहाँ पर है? मुंबई में। And one sub centre cover तीन हजार से पाँच हजार पॉपुलेशन। जो आ, मतलब कि एक सब सेंटर होता है वो कितने पॉपुलेशन को कवर करता है? तीन हजार से पाँच हजार एक सब सेंटर के अंदर पॉपुलेशन यानी कि इतनी आबादी आती है। जहां पर टोटल स्टाफ कितना होता है? तीन। And one PSC cover twenty thousand to thirty thousand population and total staff मतलब पंद्रह होता है इसमें। कितना? जो एक पीएससी होती है प्राइमरी हेल्थ सेंटर यानी कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का वो कितना जो आबादी होती है उसके अंदर एक पीएससी के अंदर आता है बीस हजार से तीस हजार लोग आते हैं आबादी में। एंड इसमें जो टोटल स्टाफ पीएससी के अंदर होता है वो पंद्रह होता है। And one CSC cover जो एक सीएससी सेंटर होता है, यानी कि कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, स्वास्थ्य सामुदायिक केंद्र, तो ये होता है अस्सी हजार से एक लाख बीस हजार पॉपुलेशन, यानी कि अस्सी हजार से एक लाख बीस हजार आबादी को कवर करता है। और इसका टोटल स्टाफ कितना होता है? पच्चीस। Small pox causative agent of variola virus, जो स्मॉल पॉक्स होता है वो कौन सा एजेंट होता है, कौन सा कॉज करता है, यानी कि किसके कारण से फैलता है, इसमें वायरस होता है वेरियोला। कौन सा वायरस होता है? वेरियोला वायरस होता है। एंड इसकी जो इंक्यूबेशन पीरियड होती है, यानी कि फैलने की जो अवधि होती है वो होती है ट्वेल्व टू फोर्टीन डेज, यानी कि बारह से चौदह दिन में ये स्मॉल पॉक्स कब मतलब कि फैल जाता है। एंड नेक्स्ट आपका सेवेंटी वन नंबर है चिकन पॉक्स कॉज। जो चिकन पॉक्स होता है वो किस, वो उसका कारण क्या होता है? वेरिसेला जोस्टर। उसका जो वायरस होता है वो होता है वेरिसेला जोस्टर। इसकी जो फैलने की इंक्यूबेशन पीरियड होता है वो होता है चौदह से सोलह दिन। एंड डिफ्थीरिया कॉज्ड बाय, जो डिफ्थीरिया होता है वो किसके द्वारा फैलता है? कार्नी बैक्टीरियम डिफ्थीरिया। उसका जो बैक्टीरिया का नाम होता है वो होता है कार्नी बैक्टीरिया डिफ्थीरिया। और जो इसके मतलब फैलने की अवधि होती है, यानी कि इंक्यूबेशन पीरियड होता है, वो होता है ट्वेंटी सिक्स डेज। कितने दिन में? छब्बीस दिन में वो फैलता है। नेक्स्ट डेंगू अर्बो, जो डेंगू अर्बो वायरस ग्रुप फोर से सेवन इंक्यूबेशन पीरियड, जो डेंगू होता है वो कितने दिन में, जो अर्बो वायरस से फैलता है, अर्बो वायरस का पूरा एक ग्रुप होता है जो कि डेंगू फीवर का कारण बनता है। तो जो इसके फैलने की अवधि होती है वो चार से सात दिन तक होती है। एंड टिटनेस कॉजेटिव एजेंट, जो टिटनेस होता है उसका कॉजेटिव एजेंट कौन सा होता है? कोलिस्ट्रिम, कोलिस्ट्रीडियम टिटैनी। जो कोलेस्ट्रीडियम टिटैनी नामक हो, एजेंट होता है जिससे इसकी जो अवधि होती है फैलने की होती है छः से दस दिन। एंड एंटी लेप्रोसी डे कब मनाया जाता है? थर्टी वन जनवरी को। एंड वर्ल्ड कैंसर डे कब मनाया जाता है? फोर फरवरी को। And world glaucoma day eight March को। And world tuberculosis day twenty four March को। World immunisation week twenty four April को। And world malaria day twenty five April. And world asthma day five May. World thalassaemia day eighth May. And world red cross society red cross day eight May.
And world blood donor day आपका 14 जून को। वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग जो सप्ताह होता है वो होता है वन टू सेवन अगस्त, एक से सात अगस्त तक होता है world breast feeding day. And day twenty one September world heart day, जो वर्ल्ड हार्ट डे का मनाया जाता है 21 सितंबर को। And world hand washing day है वो 29 सितंबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड पोलियो डे 15 अक्टूबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड डायबिटीज डे 29 अक्टूबर को मनाया जाता है। एंड वर्ल्ड रेबीज डे आपका 14 नवंबर को मनाया जाता है। 91 है आपका जो नंबर है उसमें है इंटरनेशनल योगा डे 21 जून को मनाया जाता है। इंटरनेशनल एड्स डे 1 दिसंबर को मनाया जाता है। And one oral pills package, एक टेबलेट सात आयरन पिल्स एंड 21 हार्मोनल पिल्स होती है। जो वन ओरल पिल्स पैकेज होता है उसमें आठ अट्ठाईस टेबलेट किसकी होती है? अट्ठाईस टेबलेट होती हैं सात आयरन पिल्स की और 21 हार्मोनल पिल्स की। एंड डॉट्स ट्रीटमेंट जो होता है वो किसका? ट्यूबरकुलोसिस का ट्रीटमेंट होता है। एमडीएस ट्रीटमेंट किसका होता है? लेप्रोसी का। एंड कॉम्प्लिकेशन ऑफ मम्स, कौन से कॉम्प्लिकेशन से? ऑर्चिटिस। एंड आशा आंगनवाड़ी वर्कर कवर कितना करती है पॉपुलेशन? एक हजार पॉपुलेशन कवर करती है कौन? ASHA. And indirectly transmission five F, जो इनडायरेक्टली ट्रांसमिशन होते हैं वो फाइव एफ होते हैं, कौन कौन सा? Fleas, fomites and fingers, food and fluid. And TBA traditional birth attend local diet training thirty days होती है। जो टीबीए ट्रेडिशनल बर्थ की अटेंडेंस होती है वो लोकल डाइट ट्रेनिंग कितने दिन की होती है? तीस दिन की। विलेज हेल्थ गाइड ट्रेनिंग कितने दिन? थ्री मंथ्स चलती है, यानी कि आपका हंड्रेड डे अप्रॉक्स के लगभग चलती है।
तो फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा लिख के कि आप ये वीडियो आपको कितना हेल्पफुल रहा है और आपके लिए कितना बेनिफिशियल है। तो फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड मेरे वीडियो को लाइक करते रहिएगा और इसी तरीके से मैं आपको वीडियो लाती रहूँगी, आपका नॉलेज बढ़ाती रहूँगी। और जो भी क्यूरी है मेरे डिस्क्रिप्शन, मेरे कमेंट्स बॉक्स में जाके बता सकते हैं। और इसकी जो आपको थ्योरी है, यानी कि जो भी मेरे वीडियोस की थ्योरीज वगैरह रहती हैं, आप एक बार मेरा डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लीजिए। उसमें मैं सारा आर्टिकल्स की जो लिस्ट होती है वो सारा और डेफिनेशन मैं सारा उसमें मेंशन कर देती हूँ, तो आप उससे एक बार चेक कर सकते हैं और देख के लर्न कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।